हलो फिरेंग्स मैं इशा परज्यपत आज हम स्टार्ट करेंगे करंट जिक्ते. करंट जिक्ते आस तारीक ह्एए एक सितंबर 2000 अज से हम सब लोग करंट जिक्ते पड़ेंगे और अब स्टार्ट करते हैं सब लोग ready हो चलो, Question number 1 से स्टार्ट करते हैं Question number 1 है हाली में railway board के नए Addex के रूप में किसे न्यूक्त किया गया है Question number 1 इसमें है railway board के नए Addex के रूप में किसको न्यूक्त किया गया है मलब जो अभी आज की तारीख में वो किसको न्युक्त किया गया है वो आपका option है मनोज सोनी B option है जैया वर्माशीना तीसरा option है रवनीत कोर चोटा है कलिकेसी है तो इसका correct answer होगा option B जैया वर्माशीना अब मनोज सोनी कोँ है मनोज सोनी UPSC अध्यक्स UPSC अध्यक्स के रूप में चैनित हुए हैं और रवनीत को है वो अपने बारतिय बारतिय प्रतिस परदा आयोग के अध्यक्स हैं और कल के से हैं वो है बारतिय राश्ट्रिय राइफल संग के अध्यक्स और जयावर्मा सीना है रेल्वे बोर्ड के नए अध्यक्स तो रेल्वे बोर्ड के नए अध्यक्स के रूप में पहले कौन था वो था अपने अनिल कुमार लाहोटी अनिल कुमार लाहोटी पहले रेल्वे बोर्ड अध्यक्स के रूप में न्यूक थे और हाली में यानि एक सितंबर आज है वो जयावर्मा सिना इस अदेक्स पे इस पदबे आ चुके हैं और वो पहली महिला अदेक्स है जो इस पदबे कारेरत है यानि आज कारेबार संबाला है और पहली महिला सदश्य कोन है पहली महिला सदश्य है विजय लक्समी विश्वय ठीक है चलो इसके बारे में कुछ विस्तार से पढ़ते हैं केबिनेट की नियुक्ति समिति ने रेल्वे बोर्ड के अधिक्स और सीईओ के रूप में जयावर्मा सीना की नियुक्ति को मंजोरी प्रदान की है और जयावर्मा सीना अनिल कुमार लाहोटी की जगए 1 सितंबर 2020 को पद बार ग्रहन करेंगे यानि कि आज उन्होंने पद बार ग्रहन कर लिया है और यह रेल्वे बोर्ड की पहली महिला अधिक्स भी बनी है और इन से पहले रेल्वे बोर्ड में बोर्ड की पहली महिला सदश्य विजय लक्षमी विश्वनाथन की रूप में नियुक्ति हो चुकी है यानि कि यह पहली महिला अधिक्स तो अपनी जयावर्मा सीना बनी है और पहली महिला सदश्य वो है विजय लक्षमी विश्वना प्रपर के रूप में कारिए यह संग लोग सेवा आयोग अद्यक्स यानी युपिए सिन अड्यक्स है फिर है रवनीत कोर रवनीत कोर है बारति taş परति Scenak ऐग अदक्स, कलिकेष यह है, कलिकेष यह है बार्तिय राष्ट्रे राइफल सं अद्यक्स के रूप में नियुकत है, अजै बागगा है विस्व बैंक अद्यक्स के रूप में नियुकत है, और प्रवेण सुध है CBO की निदेशक ठीक है? अपन चलते हैं Q2 की तरफ Q2 है किस राज्य के चोकवा चावल को G.I. टेक मिला है? जो चोकवा चावल जो किसम है उसको G.I. टेक कौन से राज्य है? उसको मिला है यह अपन को बताना है तो इसका ओप्सन है A. मेगाले B. है त्रिपुरा C. है असम D. है अंद्रपरदेश तो इसमें से करेक्ट आंस्वर कौन सा होगा? तो इसमें अपना करेक्ट आंस्वर है असम यानि असम है उसमें जो चोकवा चावल है उसको G.I. टेक मिला है और चोकवा चावल का अन्य नाम क्या है इसको अपन मेजिकल मेजिक राइस के नाम से भी जानते है और ये कौन सी नदी के किनारे है जहां इसका सरवादिक उत्पादन यानि कि इसका उत्पादन किया जाता है वो अपनी है ब्रह्मा पुत्र नदी ब्रहवा पुतर नदी के किनारे इस किस्म के चावल का उत्पादन किया जाता है और दूसरी चीज इसमें और कौनची किस्में है तिनसुकिया, धेमाजी, दीब्रुगट, छेतर में मलizado कौन्से शेतर में है जो चोकवा चावाल है इसका उतपादन किया जाता है वो तिंसूकिया, देमाजी, डिबुकर्ट शेतर में इनका उतपादन किया जाता है देखो इसमें देखो पढ़ते हैं इसके व्याक्या में चोकवा चावल को मेजिक राइस के नाम से भी जाना चाता है मलब चोकवा चावल का अन्य नाम है वो मेजिक राइस है और चावल की इस किसम की खेती विशेश रूप से ब्रह्म पुत्र नदी की खेतर में की जाती है ठीक है और असम में तिन सूकिया देमा जी और डिवरुकृट खेतर में चावल की यह किसम उद्पादित होती है यानि कि असम के अंदर कौन सा चेतर है जहाँ पर यह जो आपकी इस जो किस्म है यह किस चेतर में मलब उत्पादित होगी असम का कौन सा ऐस अस्तान है जहाँ पर यह उत्पादित होती है वो तीन जगा बताई है तीन सुकिया, देमाजी और डिब्रूकर चेतर अब इसके लावापन पढ़ेंगे प्रमुक जी बी आई टेग अब जी आई टेग और कौन से हैं वो देखते हैं पहला है कड़क नात मुर्गा ये कौन से राजी से समझ देता है ये है मध्यपरदेश से दूसरा है खोला मिर्च खोला मिर्च है गोवा से तीसरा मनिपूर काला चावल मनिपूर के नाम से पता लग रहा है ये है मनिपूर ठीक है और फिर है मिथिला मखाना ये है बिहार से ओडिशा रसगुला यह है ओडिशा से ओडिशा नाम से ही पता चल रहा है बनार्शी लंगडा आम यह है उत्रपरदेश में और बाग ब्रिंट है यह है मध्यपरदेश में तो यह है अपने प्रमुख जी आई टेग इनको भी परदाना यानि इनको भी मिले वे है नेक्स्ट क्यूशन है अपना हाली में विश्वे संस्कृत दिवस कब मनाया जाता है यानि कि विश्वे संस्कृत दिवस है वो इन जो अपने चार ओप्सन है इन में से कौन सी डेट है जब यह मनाया जाता है यानि दो जार्टेविस में यह कब मनाया गया है यह चीज आपस से पूछिए तो इसमें ऑप्शन है 27 अगस्त B है 1 सितंबर C है 31 अगस्त D है 30 अगस्त तो इसका करेक्ट आंस्वर होगा आपका ओप्शन B sorry option C 31 अगस्त यह आगा आपका करेक्ट आंस्वर 31 अगस्त यह तो अपनी 2023 की डेट है कि 31 अगस्त को संस्कृत दिवस मनाया गया है लेकिन यह जो अपने हिंदी महीने है उसमें यह कब मनाया जाता है इसके बारे में पंद चर्चा करते हैं हिंदी महीने में यह स्रावन पुर्णिमा को मनाया जाता है यानि रक्षा बंधन के दिन ये मनाया जाता है स्रावन पुर्णिमा को क्या आता है? रक्षा बंधन तिवार आता है उस दिन है ये आपका विश्वे संस्कृत दिवस मनाया जाता है और विश्वे संस्कृत दिवस का उपनाम क्या है यानि इसका दूसरा नाम क्या है इसको किस नाम से अपन जानते हैं इसको अपन जानते हैं विश्वे संस्कृत दिनम इसको इस नाम से जाना जाता है और फिर इसके बार में विस्तार से चर्चा करते हैं देखो इस दिवस का उपनाम है विष्वे संस्कृत दिनम है यह श्रावण पूर्णिमा के दिन मनाया जाता है यानि रक्षा बंदन के दिन मनाया जाता है यह चीज आपको ध्यान में रहेगी फिर है इसकी सुरवात भारत सरकार द्वारा उननी सो उनेतर में संस्कृत बासा थे था विज्ञान बासा में पाणिनी के योगदान के लिए की गई मतलब इसका योगदान, मतलब यह क्यों स्राट किया गया, क्यों प्रारम किया गया दिवस इसके बारे में अपन बताएं तो इसके लिए देखो किसका योगदान है, यह अपना पानी नहीं है ना इनके योगदान यानि इनके सम्मान के लिए यह अपन दिवस मनाते हैं इन्होंने संस्कृत बासा और विज्ञान बासा में अपना योगदान दिया है अब है यह दिवस है और यहां तिथी है मलब कौन सा दिवस कौन सी तिथी को मनाया जाता है पहला है रास्ट्रिय लगू उद्योग दिवस यह आपका 30 अगस्त को मनाया जाता है महिला समानता दिवस है वो 26 अगस्त को मनाया जाता है विश्वे वरिस्ट नागरिक दिवस ये आपका 21 अगस्त को मनाया जाता है फिर है सत्वावना दिवस ये है 20 अगस्त को मनाया जाता है विश्वे फोटोग्राफी दिवस ये 19 अगस्त को मनाया जाता है और अंतरास्ट्रिय युवा दिवस है वो आपका 12 अगस्त को मनाया जाता है फिर है विश्वय हाती दिवस ये 12 अगस्त को मनाया जाता है विश्वय जेव इंदन दिवस ये 10 अगस्त को मनाया जाता है राश्चिय हद करगा दिवस ये आपका 7 अगस्त को मनाया जाता है और हीरो सिमा दिवस ये 6 अगस्त को मनाया जाता है तो ये आपके दिवस है इस दिवस को कौन से दिवस को कौन सी तिथी है जो किस तिथी को कौन सा दिवस मनाया जाता है ये पूरा विस्तार से है ये अपने इपोर्टेंट है इसमें से आप पड़ लेना Next है अपना कुशन हाली में डेनियल मेक गाहे पहली ट्रांसजेंडर क्रिकेटर बनी है इनका समध किस देश से है यानि कि ये जो पहली डेनियल मेक गाहे ट्रांसजेंडर जो क्रिकेटर है वो कौन से देश से बिलोंग करती है वो अपना option A Canada sorry option A England option B है दक्षिन अफ्रिका C है Canada D है Japan तो इसका correct transfer क्या होगा इसका correct answer है Canada यानि ये Canada से विलोंग करती है और ये डेनियल मेक गाहे ये पहली पहली महिला क्रिकेटर है कौन सी पहली transgender महिला क्रिकेटर है अब इसके अपन व्याख्या देखते हैं इसके बारे में पढ़ते हैं देखो व्याख्या है Canada की डेलियन मेक गाहे अंतरास्त्रिय मेज खेलने वाली पहली transgender बनी है यानि अंतरास्त्रिय मेज खेलने वाली पहली जो transgender है वो कोन है डेलियन मेक गाहे और इन्हें Canada की पहली इन्हें Canada की महिला टीम में चुना गया है यानि जो अपनी कौन सी इन्होंने ICC की पातरता प्राप्त करके ये पुरुष से महिला मलब पुरुष से ट्रांस्जेंडर होकर ये महिला में महिला टीम में आई है तो इन्होंने ये ICC की पातरता प्रदान करके इनको स्लेक्ट किया गया है ठीक है next question है 5 फाली में भारत का पहला solar roof cyclic track कहां पर बनाया गया है मलब यह जो अपना पहला solar roof cyclic track है कहां कौन सी जगह है जहां पर यह आपका बनाया गया option है हेदराबाद B है छेनई C है तिरुवन्तपुरम D है बुवनेश्व तो इसमें से आपका correct answer कौन सा होगा option A हेदराबाद हेदराबाद में है वो आपका solar roof cyclic track बनाया गया है और जो आपका राज्य है राज्य कौन सा है right walk right way right walk वाला policy है वो आपका पंजाब राज्य है और पहला solar roof cyclic track वो हेदराबाद में है चलो इसके बार में विस्तार से चर्चा करते हैं यह क्या चीज है और यह कितना लंबाई है इसकी चो लंबाई है वो 23 km है और इसका नाम है वो health way है इसका उपनाम है चलो इसके बार में पढ़ते हैं हेदराबाद में भारत का पहला solar roof cyclic track बनाया गया है ठीक है और इसका नाम क्या है उपनाम है health way और इसके लंबाई कितनी बताई गई है इसके लंबाई 23 km है और देखो नोट इस चीज का आपको विसेश द्यान रखना है right to walk policy लाने वाला पहला राज्य कौन है पंजाब है ठीक है next question next है हाल में Miss Earth India या 2023 का खिताब किसमें जीता आभी जो Miss Earth India वाला जो आपका competition हुआ है उसमें जो खिताब जीतने वाली है वो कौन है उसके बारे में आपको उपसने बताया है नीदी सागर B है वनसी का परमार C है प्रियान सेन D है आरूसी सी है तो इसमें से correct answer कौन सा होगा correct होगा आपका प्रियान सेन प्रियान सेन उन्होंने Miss Earth India 2023 का खिताब जीता है और इससे पहले कौन थी 2022 में इससे पहले कौन थी वो थी वनसी का परमार वनसी का परमार इनसे पहले है वो Miss Earth India का खिताब जीतने वाली है और इसके बाद प्रियान सेन ने जीता है और इनके बारे में और क्या ये अपने राजस्तान से है इनके बारे में बताया है ये राजस्तान के जपुर जिले से बिलोंग करती है और राजस्तान के जपुर की प्रियान सेन ने Miss Earth India 2023 का किताब जीता है और पिछले वर्ष इस खिताब की विजयता वंसी का परमार थी ठीक है और नई दिली में आयो जित मिस दिवान ब्यूटी 2023 राश्ट्रिय फाइनल के दोरान प्रियान सेन ने मिस अर्थ इंडिया 2023 का खिताब जीता है तो इनके बारे में मतलब पहले क्या काम करती थी जो प्रियान सेन है ये किस चीज की सोकिंग थी ये थी नर्तकी और ताइकवाडो खिलाडी थी इसके बाद इन्होंने मिस डिवान वाला जो इक किताब है मिस अर्थ इंडिया वाला है वो इसमें किताब जीता है अब एक चीज का इन दो चीजों का ध्यान रखना मिस वर्ड 2022 कोन है? वो है केरोलीना बिलावसका और मिस यूनिवर्स 2022 है आर गोनी ग्रेबियल ठीक है? नेक्स्ट क्यूशन है हाली में केंद्रिय मंत्री नितिन गडगरी ने कहां पर दुनिया के पहली इत्यनोल इंदन से चलने वाली कार लॉंच की है इत्यनोल से चलने वाली कार लॉंच कौन सा है? जहां पर इनोंने लॉंच की है? नई दिल्ली में की है? मुंबई में की है? जैपूर में की है? या चे नहीं में किये, कौन सा option होगा इन में से, इन में से आपका correct option है नई दिली, नई दिली में जो नितिन गडगरी है, उन्होंने इत्थेनोल से 100% इत्थेनोल इंदन का यूज करके इस कार को लॉंच किया है, और ये जो 2022 था, 2025 के 5 महीने पहले से इन्होंने, बारत ने 2022 के शुरुवाती 5 महीनों में 10% इत्थेनोल में मारत हांसिल कर ली थी, उन्होंने 2025 तक E20, E20 यानि 10%, 20% इत्थेनोल इंदन के रूप में यूज किया जाएगा, तो उनका target 2025 था, और 2030 तक है, वो target 50% हो जाएगा, चलो इनके बारे में next slide में देखते हैं, केंदरिय मंतरी नितिन गडगरी ने दुनिया की पहली 100% इत्थेनोल इंदन से चलने वाली car को launch किया है, ठीक है, यह है वो car जिसको launch किया है, 2025 तक भारत ने E20 यानि वहनों की इंदन में 20% इत्थेनोल का लक्ष रखा है, लेकिन 2030 तक है वो इसका लक्षे है, 50% कर दिया जाएगा, ठीक है, next है, हाली में पाकिस्तान में भारतिय मिशन की प्रमुक बनने वाली पहली महिला कौन बनी, जो पाकिस्तान में भारतिय मिशन है, उसकी प्रमुक बनने वाली पहली महिला कौन थी, इसके बारे में आपका option है, गि गिरू पम्माराई, विनिता थाकुर संगीता चोदरी, तो इसमें से करेक्ट आंसूर कौन सा होगा? करेक्ट होगा आपका गितिका स्रीवास्तव गितिका स्रीवास्तव पाकिस्तान में बारती मिशन की प्रमुक बनने वाली पहली महिला है और चलो इनके बारे में जानते हैं व्याक्या इनके बारे में कि गितिगा स्रीवास्ताव पाकिस्तान में बारती मिशन की पहली मैला प्रमुक बनी है यह है अपने गितिगा स्रीवास्ताव जी और यह पहली प्रमुक बनी है अब 2005 बेच की बारती विदेश सेवा अधिकारी गितिकास रिवास्ताव अब इसलामाबाद पाकिस्तान में नई CDA होगी मलब अभी है वो CDA बनेंगे होगी और ये पहले इनकी पत्पे कौन था? डॉक्टर एम सुरेश कुमार का स्तान इन्होंने लिया है और चुकि बारत का पाकिस्तान में कोई उच्चा युक्त नहीं है इसलिए वह सर्वोच्चे रेंकिंग वाली राजनेहिक अधिकारी बन जाती है ठीक है? नेक्स्ट है आदित्य L1 के संदरफ में निम्न कतनों पर विचार करेगी कौन सा कतन सही है यह आपको दो कतन दिये हैं इनमें से आपको बताना है कौन सा कतन सही है अगर सही नहीं है तो आपको D उप्षन देना है और अगर दोनों सही है तो आपको C उप्षन देना है अगर पहला सही है तो A उप्षन दूसरा सही है तो B उप्षन देना है तो कफन खुने आपने सूर्य का अध्यन करने वाली बारति की दूसरी वेद्शाला है दूसरा कफन है इसे नासा के रोकेट से लॉंज किया जाएगा तो इसमें उप्षन कौन सा होगा? ये दोनओ उप्षन है वो आपके सही नहीं है यह दूसरी वेदशाला नहीं है, यह पहली वेदशाला है तो आपका option D होगा, नै तो पहली और ना ही दूसरी और इसे NASA नहीं, इसे ISRO ISRO ने कौन सा rocket से launch किया है, उसके बारे में आपे पढ़ेंगी अपने PSLVC 57 rocket है, जिसने यह launch होगा और यह कितनी तारिक को launch होगा, यह अपने 2 सितंबर को launch किया जाएगा और 11 बच के 50 मिनट पे यह launch होगा अब हाली में, ISRO ने अपने बहु प्रक्षिपित सूर्य मिशन आदित्य ऐलवन की launching की थी दो सितंबर रखी है, और इसका मकसद के अधित्य ऐलवन क्या करेगा यह जो सूरज के बारे में अधियन करेगा, यानि सूर्य बहु प्रक्षिपित सूर्य है यानि कि जो अपना ब्रहमाण में सूर्य है, उसके बारे में यह अधियन करेगा अधित्य एलवन ये मिशन है और ये कहां से होगा हरी कोटा के 37 दवन अंतरिक्स के अंदर से प्रिक्षेपित किया जाएगा अब देखो इसका काम क्या है वो काम बताया है यह इसरो की और सूर्य का अधियन करने वाली पहली अंतरिक्स आधारित वेदिशाला है और अपना उ 500 के द्वारा लौञच किया जाएगा और देखो आधित्य एलवन और वित्वी से सूर्य तक की दूरी तह करेगा वो सबसे पहले ये ये अंतरिक शियान को प्रिथवी की निचलि कक्षा में, यानि इसका प्रोसेस क्पछा में सतापित किया जाएगा, फिर इसे ओन बोर्ड प्रनोधन का उप्योग करके लेंग्रेज बिंदू L1 की ओर लॉंच करने के लिए अधिक दिर्ख वृत्ताकार बनाए जाएगा ये इसका अधित L1 का प्रोसेसर है कि इस तरीके से कारिय करेगा ठीक है? Next step ना हाली में चर्चित व्यों मित्र सब्द किस से समंदित है? ये व्यों मित्र क्या चीज है? आपको इसके बारे में बताना है क्या ये हुमनोइड है? या फिर ये ड्रोन है? या इलेक्टरिक कार है? या फूल की प्रेजाती है? इसका ओप्सन कौन सा होगा? ये अपना उप्सन A करेक्ट होगा हुमनोइड व्यों मित्र वो है एक महिला रोबोट है तो व्यों मिन्ना जो इस रो है वो गगन यान मिसन अभी उनका मिसन क्या था? गगन यान मिसन था लेकिन ये इससे पहले है व्यों मित्र यानि कि ये महिला रोबोट को स्पेस के इसके बाद यह गगन मिसन को कम्प्लीट करेंगे तो इसके बारे में देखो विस्तार से पड़ते हैं चंदर यान 3 की सफलता अभी अपना चंदर यान मिसन 3 है वो सफल हुआ है इसके बाद इस रोने क्या क्या प्लान मनाए इन्होंने कहा है कि स्पेस में महिला रोबोट बेजने की तहियारी कर रहे हैं अब वो महिला रोबोट को स्पेस के मादन से अंत्रिक्स में बेजेंगे अब इश्रो का लक्षे गगन यान मिशन से पहले व्योम मित्र नामा का व्योम मित्र से हमेशा याद रखना ये एक रोबोट का नाम है महिला रोबोट है जिसका नाम व्योम मित्र है और महिला रोबोट को अंत्रिक्स में बेजना है व्योम मित्र एक हुमन नोइड है और जि को अंत्रिक्स में बेजा जाएगा अब देखो इससे पहले गगन्यान प्रियोजना है यह क्या प्रियोजना इसके बारे में देखते हैं गगन्यान प्रियोजना में तीन प्रदशन के लिए तीन सदस्चों का एक दल मैंना इस मिसन में तीन सदस्चों का एक दल हैं वो 400 किलोमेटर की कख्षा में लौँच करने की परिकल्पना की गई है और इसके बाद में इस परियोजना में इन सदस्चों को वापस बारतिय समुद्री जल में सुरक्षित उतार कर मानव अंत्रिक शूडान चमता का प्रदशन किया जाएगा तो आज की क्लास में अपन इतना ही पढ़ेंगे अब पढ़ते हैं नेक्स्ट क्लास में तो जूड़े रहें जीडी केंपस पे करन्ट अफेर्स के साथ